हेलो मेरे प्यारे बच्चों, welcome to Step Up Academy. I am Ruchi Upadhyay, your chemistry mentor, और आज लेकर आई हूँ क्या क्लास नाइन्थ का सेकंड चैप्टर का ये लास्ट टॉपिक है, और वो क्या है, physical change and chemical change. मतलब इस चैप्टर के सारे टॉपिक मैंने डिटेल में पढ़ा दिए हैं। प्लेलिस्ट में जाकर आप सारे टॉपिक्स को पढ़ सकते हैं, अच्छे तरीके से समझाएं कि कहीं कंफ्यूजन आपको क्रिएट होगा भी नहीं। आज हम पढ़ने वाले हैं physical change and chemical change. Physical change और chemical change होता क्या है बच्चों, एक जनरल सी मैं आपसे बात करूंगी। Physical change जिसको हम एक तरीके से बोलते हैं टेम्पररी चेंज होता है। क्या होता है? टेम्पररी चेंज होता है। टेम्पररी चेंज मतलब कि वो कहीं ना कहीं कुछ पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है एंड अगेन वो रिवर्स हो जाएगा, है ना, रिवर्सिबल होता है वो। और chemical change क्या होता है, that is permanent change, और वो इरिवर्सिबल होता है। मोस्ट ऑफ द केसेस में इरिवर्सिबल होता है, और कुछ जगहों पे यदि वो चेंज होता भी है तो कुछ बोलते हैं ना कि एक्सटर्नल, अ, बोलते हैं ना चीज़ें अप्लाई की जाती हैं, लाइक इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन, कई तरीके फोटो इलेक्ट्रिक डिकम्पोजिशन, मतलब कुछ अलग चीज़ों के थ्रू ही वो क्या होती हैं, रिवर्स हो पाती हैं, अदरवाइज वो नहीं हो पाती हैं। तो आपको सिर्फ दिमाग में क्या रखना है कि physical change कैसे होते हैं, that will be a temporary change, okay, और chemical will be a permanent change. Physical is reversible process and chemical is a irreversible process. वो कैसी प्रोसेस है, इरिवर्सिबल। इसमें देख लेते हैं यहाँ पे physical property of a substance जो बता रहा है, properties of a substance such as, जैसे कि हम बात करते हैं फिजिकली, हमें रिजिडिटी पता चलती है, colour, fluidity, boiling point, melting point, density, hardness, जो हमें कहीं ना कहीं हम फिजिकली उसको ना देख कर पता कर पाते हैं। हमें वो समझ में आता है कि अरे ये तो रिजिड है, हाँ इसका कलर ये है, हार्डनेस। तो इन सब चीज़ों को आप चेंज कर सकते हो, ये सब चीज़ें इसमें चेंज हो सकती हैं, ठीक है ना। तो वो हमारी क्या है, एक तरीके से फिजिकल प्रॉपर्टी है। अब ये फिजिकल प्रॉपर्टी को ही देखते हुए physical change भी होता है। अब कैसे होता है, when the physical property of a substance change, it is known as physical change. अब सॉलिड दिख रहा है और वो लिक्विड में जा रहा है, लिक्विड से गैस में जा रहा है, तो वो क्या हो रहा है कि हमें उसका फिजिकल प्रॉपर्टी भी दिखती है कि पहले वो सॉलिड था, फिर लिक्विड हुआ, फिर गैस हुआ, लेकिन एक ही चीज़ थी जो बा-, और बाद में फिर से वो रिवर्स भी हो रही है। तो वो लिखा हुआ है कि when we convert a substance from one state to another such as a solid into liquid और vice versa into also physics, uh, physical change as only the physical nature of the substance changes. यहाँ पे क्या चेंज हो रहा है, एक फिजिकल नेचर चेंज हो रहा है, कलर हो रहा है या इसका स्टेट चेंज हो रहा है। Change of ice into water, जो मैंने अभी बताया था, the chemical property of water remain the same. इसकी जो प्रॉपर्टी जो रहेगी, वाटर बन गया है तो वो सेम रहेगी, लेकिन देखा जाए तो कहीं ना कहीं स्टेट यदि हम बात करें, चाहे वो आइस में हो रहा है या आइस इज अ सॉलिड या लिक्विड में या वेपर में, तो वो क्या दिखेगा, वो हमारे लिए क्या कहलाएगा, physical change कहलाएगा। अब केमिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, जो मैंने बोला बच्चों क्या परमानेंट है। परमानेंट मतलब कि मोस्टली वो इरिवर्सिबल है, ठीक है ना। एक नया सब्सटेंस नई प्रॉपर्टी का बनेगा, मतलब इसमें केमिकल रिएक्शंस हो सकते हैं कि जो प्रोडक्ट आपस में रिएक्शन कर रहे हैं उनकी प्रॉपर्टी कुछ और होगी बच्चों, और उनसे बना हुआ जो एक नया प्रोडक्ट होगा, ठीक है ना, जो सब्सटेंस आपस में रिएक्शन कर रहे थे वो एक अलग प्रॉपर्टी के थे और उनसे बना हुआ जो एक नया प्रोडक्ट था वो एक नई प्रॉपर्टी का है। तो यहाँ पे सब्सटेंस जो बनता है वो न्यू प्रॉपर्टी का बनता है, ठीक है ना, उसकी एक नई क्वालिटी, नई बात उसमें होती है और वो परमानेंट चेंज हो जाता है। अब जैसे सिंपल सी मैं बात करूं कि दूध से दही का बनना, दूध से दही का बनना वो क्या है, it is a chemical change, ठीक है ना। अब मैं एक सिंपल से आपसे क्वेश्चन करूं कि, अ, कैंडल है, ठीक है ना। अब मैंने इसमें दो क्वेश्चन आपसे पूछे, एक जगह मैं पूछ रही हूँ मेल्टिंग ऑफ कैंडल और एक बोल रही हूँ बर्निंग ऑफ कैंडल। तो आपसे भी यदि मैं पूछूं कि मेल्टिंग ऑफ कैंडल वो क्या होगा और बर्निंग ऑफ कैंडल क्या होगा। देखो मेल्टिंग में क्या हो रहा है, स्टेट चेंज हो रही है, ठीक है ना, वो मेल्ट हो रहा है, जब हम उसको हीट कर रहे हैं तो मेल्ट हो रहा है और मेल्ट होकर लिक्विड और जैसे कूल किया वो सॉलिड हो जाएगा, तो that will be a physical change. लेकिन बॉइलिंग ऑफ कैंडल में क्या होगा, सॉरी बर्निंग ऑफ कैंडल में क्या होगा कि जब आप उस कैंडल को बर्न करोगे एटमॉस्फेयर में आएगा carbon, it will react with oxygen, will form carbon dioxide, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होगी। तो क्या वो फिर से रिवर्स हो सकती है? नहीं भाई, रिवर्स नहीं हो सकती है। तो physical change क्या कहलाएगा, मेल्टिंग ऑफ कैंडल, एंड आपका chemical change क्या कहलाएगा, बर्निंग ऑफ कैंडल, ठीक है ना। ऐसे ही बहुत सारे आपके चेंजेस दिखाई पड़ेंगे, जैसे कि मैंने बोला respiration, respiration is a chemical change, photosynthesis की प्रोसेस इज अ chemical change. नया सब्सटेंस नई प्रॉपर्टी का आपको यहाँ दिखाई पड़ रहा है, ठीक है ना, तो ये भी क्या है, केमिकल सब्सटेंस है। उसके अलावा यदि मैं बोलूँ जर्मिनेशन ऑफ सीड, एक सीड जब जर्मिनेट होता है उसके बाद वो फ्लावर में, अ, किसी भी बर्ड्स में कन्वर्ट होता है, तो क्या वो फिर से सीड में कन्वर्ट होगा? नहीं होगा। तो that will be a chemical change, ठीक है ना। यदि कोई रिएक्शन हो रहा है, carbon is reacting with oxygen, it will form carbon dioxide, it is a chemical reaction, ठीक है ना। यहाँ पे एक नया सब्सटेंस बनना है, नई प्रॉपर्टी का बन रहा है। तो समझ में आया कि मैं कहना क्या चाह रही हूँ आपको? कहना यही चाह रही हूँ कि physical change होते हैं जिसमें कलर स्टेट चेंज हो सकता है, लेकिन एक नया सब्सटेंस नहीं बनेगा। लेकिन chemical change में क्या होगा, एक नया सब्सटेंस नई प्रॉपर्टी का बनेगा बच्चों, नई क्वालिटी का बनेगा, ठीक है ना। तो ये चीज आपको ध्यान रखना होगा। तो ये आपके माइंड में रहेगा तो बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होगा। तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है, when the chemical property और chemical composition of a substance gets altered, it is called chemical change, it is also called a chemical reaction. जैसे यहाँ पे आप ऑप्शन दिया हुआ है क्या, बर्निंग ऑफ अ पेपर। तो भाई पेपर जब बर्न होगा तो कहीं ना कहीं बात सही है, Chemical change होगा। Burning of a fossil fuel, ये भी क्या है, एक chemical change है, ठीक है ना। तो आपके सामने यदि बहुत सारे ऑप्शंस रख दिए जाएं, मैं क्वेश्चंस लेकर आऊंगी बाद में, तो उसमें मैं आपसे क्वेश्चन ज़रूर करूंगी कि बहुत सारे क्वेश्चंस हैं यदि आपके सामने, तो बस आपको ध्यान रखना है कि फिजिकल मतलब that is a temporary change और no new substance will form, और केमिकल मतलब एक नया सब्सटेंस इसमें बनेगा, ठीक है ना। तो बस आपको वो चीज़ पे ध्यान देना पड़ेगा और वो आप ध्यान दोगे तो आप एग्जाम्पल्स निकाल पाओगे कि हाँ भाई ये फिजिकल है तो ये क्या है, केमिकल है। तो यहाँ पर भी देखिए physical change में देखिए लिखा है physical change of water into ice, ये एक physical change है। लेकिन यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है कि हाइड्रोजन परऑक्साइड जो है वो कन्वर्ट हो रहा है किसमें, वाटर में और ऑक्सीजन में। तो ये chemical change है कि एक नया चीज नई प्रॉपर्टी का बन रहा है। तो ध्यान रखिएगा what is physical change कि टेम्पररी चेंज है, कोई न्यू सब्सटेंस फॉर्म नहीं होता है इसमें, इसमें चेंज होता है क्या, स्टेट, कलर, रिजिडिटी, ये सब चीज़ों को देखकर आप समझ पाते हो कि इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी को देखते हो और उन्हीं को आप क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, ठीक है ना। लेकिन जो chemical change होता है, chemical change को आप क्या है, इसमें एक न्यू प्रॉपर्टी का नया सब्सटेंस बनता है, इरिवर्सिबल स्पेशली होता है और किसी भी फिजिकल मीन्स के थ्रू आप उसको इतने इजीली सेपरेट नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। जैसे कि एक मैं सिंपल सा एग्जांपल दूं, आयरन, और यदि ये यहाँ पे सल्फर से रिएक्शन करके बनाता है क्या, एफ ई एस, ठीक है ना। अब देखिए जैसे आयरन है और सल्फर है, ऐसे सिंपली रखे हुए हैं, तो देखा जाए आप मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस से देखोगे कि आयरन को अलग कर पाओगे, है ना। लेकिन जब ये एक कंपाउंड बन जाएंगे एफ ई एस, ठीक है, एक प्रोडक्ट बन जाएगा, तो ये न्यू प्रॉपर्टी का बन जाएगा। इसमें सब आप सोचो कि आयरन फिलिंग्स को अलग कर पाओ तो नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। तो फिजिकल, किसी भी फिजिकल मीन्स के थ्रू लाइक फिल्ट्रेशन, डिस्टिलेशन, बहुत सारी प्रोसेस है, उन प्रोसेस के थ्रू आप इसको अलग नहीं कर पाओगे, सेपरेट नहीं कर पाओगे या नया फिर से वही सब्सटेंस नहीं बना सकते हो, तो वो क्या कहलाएगा, chemical change कहलाएगा। तो आपको समझ में आ गए होंगे what is physical change and what is chemical change. Short था और आपको समझ में भी अच्छे तरीके से आ गया होगा। आगे चल के जब इसके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे तो ये भी आपके लिए पूरा क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक जरूर कीजिएगा कि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन जरूर मिल जाए। Thanks for watching this, bye bye.